नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका InvestTech Gurukul चैनल में। दोस्तों, बहुत से ऐसे इन्वेस्टर्स होते हैं जिनको कि कम रिस्क लेना पसंद होता है, वो ज़्यादा रिस्की वाले म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। तो आज की वीडियो में मैं ऐसे ही फंड्स के बारे में बताऊंगा जो कि थोड़े से कम रिस्की हैं और आप उसमें थोड़ा सा एवरेज टाइप का रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे गौर करने की बात यह है दोस्तों कि अगर आप ज़्यादा रिटर्न्स एक्सपेक्ट करते हैं, आपको पच्चीस परसेंट तीस परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो इन that scenario आपका जो रिस्क फैक्टर है वो भी इंक्रीज होता जाता है। इसका सिंपल सा मतलब यह है क्या कि आज मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है तो आपको अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट। लेकिन कल को अगर मार्केट नीचे चला जाएगा तब आपको विद इन फ्यू डेज के अंदर में ही आपका जो रिटर्न्स है वो निगेटिव में भी देखने को मिल सकता है। इसलिए ऐसे सिचुएशन और ऐसे फ्लक्चुएशन से बचने के लिए हमें थोड़े से सेफ फंड्स में भी इन्वेस्ट करके चलना चाहिए। और ऐसे सेफ फंड्स होते हैं दोस्तों हाइब्रिड फंड्स। हाइब्रिड फंड्स के जरिए दोस्तों फंड मैनेजर्स आपके पैसे को शेयर मार्केट में भी इन्वेस्ट करते हैं और डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स में भी इन्वेस्ट करते हैं। शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करने से यह फायदा मिलता है क्या कि आपको अच्छे रिटर्न्स एक्सपेक्ट होते हैं, और डेप्ट इंस्ट्रूमेंट्स यानी कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करने से आपका पैसा जो है वो सेफ होता है और आपको एक स्टेबल टाइप का रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि हाइब्रिड फंड्स में इक्विटी में भी इन्वेस्ट होता है, डेट में भी इन्वेस्ट होता है। तो अगर डेट का जो पोर्शन है वो काफी ज्यादा हो जाए, सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंट का इन्वेस्टमेंट अगर डेट में किया जा रहा है, तो ऐसे हाइब्रिड फंड्स को हम लोग कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड्स कहते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव परसेंट का मिनिमम इक्विटीज में जा रहा है, तो ऐसे हाइब्रिड फंड्स को हम लोग एग्रेसिव हाइब्रिड फंड्स कहते हैं। और वहीं पे एक तीसरा टाइप का भी हाइब्रिड फंड होता है जिसको कहते हैं कि multi asset allocation hybrid funds. तो मल्टी एसेट एलोकेशन फंड्स में ये होता है क्या कि जितने भी कैटेगरीज होते हैं, इक्विटी हो, डेट हो, रियल एस्टेट हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, तो इस सब में थोड़ा सा बैलेंस टाइप का इन्वेस्टमेंट होता है। मल्टी एसेट फंड्स में आप ये सोच के चल सकते हैं क्या कि आपका इक्विटी में भी थर्टी टू थर्टी फाइव परसेंट का इन्वेस्टमेंट होगा, डेट में भी ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट का इन्वेस्टमेंट होगा, रियल एस्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर में भी फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट तक का इन्वेस्टमेंट रहेगा। तो दोस्तों अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपके पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंग कौन सा हाइब्रिड फंड आपके लिए अच्छा है। तो आज के वीडियो में दोस्तों मैं SBI mutual funds के तीन अलग अलग हाइब्रिड फंड्स के बारे में बताऊंगा। पहला हाइब्रिड फंड ऐसा हाइब्रिड फंड होगा जिससे कि आपको बेटर देन एफडी का रिटर्न्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दूसरा हाइब्रिड फंड ऐसा हाइब्रिड फंड होगा जिससे कि आप बारह से पंद्रह परसेंट तक का रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और तीसरा हाइब्रिड फंड जिसको कि एग्रेसिव हाइब्रिड फंड्स भी हम लोग कहते हैं, उससे आप पंद्रह से अठारह परसेंट तक का रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और देखते हैं कि एसबीआई के तीन कौन से बेहतरीन हाइब्रिड म्यूचुअल फंड्स हैं। और दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने लैपटॉप पे और मैंने खोल लिया है Tickertape की वेबसाइट। और Tickertape की वेबसाइट पे मैंने आपको पहले भी काफी ज्यादा रिसर्च एंड एनालिसिस करके दिखाया था कि कैसे फंड्स को हम लोग Tickertape की वेबसाइट के थ्रू अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं। और मुझे Tickertape का वेबसाइट काफी अच्छा लगता है क्योंकि इसमें जो भी डेटा है वो आप काफी ईजिली तरीके से ग्राफिकल मैनर में आप उसको देख सकते हैं। और सबसे पहला हाइब्रिड फंड जो कि एसबीआई का मैं आपको रिकमेंड करूंगा वो है SBI multi asset allocation fund. और इसके रिटर्न्स पे अगर हम लोग नजर डालें तो एक साल में इसने 14.4% का रिटर्न दिया है, तीन साल में इसने 12.81% का रिटर्न दिया है, पाँच साल में इसने 10.11% का रिटर्न दिया है और मैक्सिमम यानी कि पिछले नौ साल में इसने 11.14% का रिटर्न दिया है। तो आप इससे एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्या कि ये म्यूचुअल फंड में अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो आपको बेटर देन एफडी का रिटर्न बहुत ही आराम से मिलेगा। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर आप इसके पोर्टफोलियो को देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या कि इनके पास में 29% का सिर्फ कैश अभी सबमिट है और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्होंने 25% का इन्वेस्टमेंट किया है, जो कि काफी अच्छी बात है। म्यूचुअल फंड्स में इन्होंने 22% का इन्वेस्टमेंट किया है और इक्विटीज में सिर्फ इन्होंने 19% का इन्वेस्टमेंट किया है और रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी 3.3% का इन्वेस्टमेंट किया है। और ये जो इनका इन्वेस्टमेंट था ये फरवरी 2022 का था और इसका मैं एक बहुत ही अच्छा कंपेरिजन आपको दिखाऊंगा कि अगर आप जून 21 में देखेंगे तो जून 21 में 33% का इन्वेस्टमेंट इनका इक्विटी में था, जो कि घट के अब इनका सीधा से सीधा 19% का हो गया है। यानी कि इन्होंने अपना 14% का जो इन्वेस्टमेंट था इक्विटी का उसको विड्रॉ कर लिया है। तो वो 14% इन्होंने कहाँ इन्वेस्ट किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या कि फरवरी में इनका 29% का कैश रिजर्व है और वहीं जून में अगर आप देखिए तो, तो जून में इनके पास में कैश सिर्फ 14% का था। तो इन्होंने क्या किया है क्या कि अभी मार्केट काफी ज्यादा हाई जा चुका है, तो इनके फंड मैनेजर्स ने इक्विटी सोल्ड आउट करके वो जो पैसा निकला है उसको कैश में जाके डाल दिया। इसलिए अब यहाँ पे इक्विटी का जो पोर्शन है वो फरवरी में कम हो गया है और कैश का जो इक्विवेलेंट है वो जाकर के इंक्रीज हो चुका है। और अगर हम लोग SBI multi asset allocation fund का जो एसआईडी आता है यानी कि जो इंफॉर्मेशनल डॉक्यूमेंट आता है उसके बेसिस पे इनके जो फंड मैनेजर्स ने कहा है क्या कि ये कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं। इक्विटी में ये टेन टू एटी परसेंट का इन्वेस्ट करेंगे, गोल्ड में भी टेन टू एटी परसेंट का इन्वेस्ट कर सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी टेन टू एटी परसेंट का इन्वेस्ट कर सकते हैं और रियल एस्टेट में जीरो टू टेन परसेंट का इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो इसका सिंपल सा मतलब ये है क्या कि इनके फंड मैनेजर के पास में काफी ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो इक्विटी, गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट करे। अगर उनको लग रहा है क्या कि मार्केट काफी ज्यादा हाई जा चुका है, ओवर वैल्यूड जा चुका है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने अपना इक्विटी का जो पोर्शन है उसे सीधा से सीधा 33% से 19% का यहाँ पे कर लिया है। लेकिन गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इन्होंने अपना 25% का इन्वेस्टमेंट पहले भी रखा था और अब भी रखा है। अगर इनके की मैट्रिक्स पर हम लोग ध्यान दें तो इनका जो यील्ड टू मैच्योरिटी है वही 7.11% का है, यानी कि 7% का रिटर्न तो इनको मिलना ही मिलना है। और इसके ऊपर में जो भी इक्विटी का इनका रिटर्न आएगा वो आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा। इसलिए मैं आपको हमेशा यही बात कहूंगा कि अगर आपको एफडी से ज्यादा का रिटर्न चाहिए तो SBI multi asset allocation fund आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है। और दूसरा हाइब्रिड फंड है दोस्तों SBI equity hybrid fund, जो कि बहुत ही पुराना फंड है और इसने कंसिस्टेंटली 12 से 15% का रिटर्न्स हमेशा अपने इन्वेस्टर्स को निकाल करके दिया है। जहां तक रिटर्न्स की बात है तो पिछले एक साल में इसने परसेंट का रिटर्न दिया है, तीन साल में इसने 15 परसेंट का रिटर्न दिया है, पाँच साल में इसने 14 परसेंट का रिटर्न दिया है और मैक्सिमम यानी कि इसने अपने लाइफ टाइम में 15.78 परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर इसके पोर्टफोलियो को देखें तो इसका जो टारगेट है अपना इक्विटी इन्वेस्टमेंट का है वो 65 परसेंट से लेके 80 परसेंट का है, जो कि मल्टी एसेट एलोकेशन फंड में हमने देखा था वो 10 परसेंट से लेकर के 80 परसेंट का था। तो इनका टारगेट ही इक्विटी का 65 टू 80 परसेंट का है, यानी कि ये थोड़ा सा ज़्यादा एग्रेसिव है in comparison to SBI asset allocation fund. इनका जो डेप्ट का जो टारगेट है वो ट्वेंटी टू थर्टी फाइव परसेंट का है और रियल एस्टेट का जो टारगेट है वो जीरो टू टेन परसेंट का है और इनका जो एक्चुअल इक्विटी में करंट इन्वेस्टमेंट है वो अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी परसेंट का है। कैश इनके पास में दस परसेंट का है, कॉर्पोरेट डेट अप्रॉक्स नाइन परसेंट का इन्वेस्टमेंट है, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट में भी थ्री पॉइंट सेवन परसेंट का इन्वेस्टमेंट है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में भी थ्री पॉइंट थ्री परसेंट का इन्वेस्टमेंट है। तो एक तरीके से हम मान सकते हैं क्या कि इनका सेवेंटी परसेंट का जो इन्वेस्टमेंट है वो इक्विटी में है और ट्वेंटी परसेंट का जो इनका इन्वेस्टमेंट है वो बॉन्ड्स एंड इक्विवेलेंट्स स्कीम्स में है। अगर इनके पोर्टफोलियो के चेंजेस को हम लोग कंपेयर करें तो जून इक्कीस में भी इन्होंने सिक्सटी सेवन परसेंट का इक्विटी अपना एक्सपोजर रखा था। कॉर्पोरेट डेट थोड़ा सा ज़्यादा था, फोर्टीन परसेंट था उस समय, जो कि अब कम हो चुका है। कैश इक्विवेलेंट उस समय कम था जो कि अब ज़्यादा हो चुका है। गवर्नमेंट सिक्योरिटी और ट्रेजरी बिल्स भी अभी तक वैसे ही इन्होंने मेंटेन करके रखा है जो इनका जून 21 में था। और अगला फंड है दोस्तों SBI retirement benefit plan aggressive fund. ये एक एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि, कि एग्रेसिव हाइब्रिड फंड का जो एलोकेशन होता है इक्विटी का वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है और डेप्ट का थोड़ा सा कम होता है। लेकिन इस फंड को रिकमेंड करने का एक बात और है, क्योंकि पिछले साल जब इसका एनएफओ आया था उस समय भी मैंने इसके फंड मैनेजर के बेसिस पे और इनका जो इन्वेस्टमेंट स्टाइल था उसके बेसिस पे मैंने कहा था कि, कि इस फंड में इन्वेस्ट करना काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये फंड आपको सिक्योरिटी भी देगी और साथ ही साथ में आपको रिटर्न्स भी निकाल के देगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पिछले एक साल में इसने थर्टी पॉइंट एट एट परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है और मैक्सिमम यानी कि वन पॉइंट वन थ्री ईयर्स में इसने twenty seven point five seven percent का आपको रिटर्न निकाल के दिया है। तो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड में ये फंड काफ़ी पसंद आता है मुझे। और अगर आप अपना रिटायरमेंट प्लान कर रहे हैं और आपकी एज ट्वेंटी फाइव ईयर्स से लेकर के थर्टी फाइव ईयर्स के एज के बीच में है तो आपको SBI retirement benefit fund में जरूर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और इसके पोर्टफोलियो पे नजर डालें तो इसका इक्विटी का करंट एक्सपोजर 94% का है, यानी कि ये बेसिकली अभी इक्विटी म्यूचुअल फंड ही है, लेकिन ये एक नया फंड है तो इसमें अभी इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करके रखा गया है। और इनका जो टारगेट है इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करने का वो 80 टू 100% का है, यानी कि ये प्योर एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है। और इनका जो कॉर्पोरेट डेप्ट में इन्वेस्टमेंट करने का है वो जीरो टू ट्वेंटी परसेंट का है। इनका टारगेट गोल्ड में भी इन्वेस्ट करने का है जो कि जीरो टू ट्वेंटी परसेंट का होगा। और रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी इनका इन्वेस्टमेंट फ्यूचर में हो सकता है जो कि जीरो टू टेन परसेंट का रहेगा। तो मैं आपको एक बात फिर से याद दिला दूं कि अगर आप अपना रिटायरमेंट प्लान कर रहे हैं और आपका एज ब्रैकेट 25 से लेकर 35 इयर्स का है तो आपको SBI retirement benefit fund के साथ में जरूर जाना चाहिए। तो ये था दोस्तों आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको SBI mutual fund के तीन डिफरेंट हाइब्रिड फंड्स के बारे में बताया और आप अपने पोर्टफोलियो के अकॉर्डिंग इन तीनों हाइब्रिड फंड में से किसी भी हाइब्रिड फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आशा करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके के एजुकेशनल और इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए हमारी टीम के साथ में जुड़े रहें। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें एंड कीप इन्वेस्टिंग। जय हिंद।